हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel Let'sTalkWithAbhinav में। जैसा कि आप सबको पता है, 15 दिसंबर से हम लोग मैराथन सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं CGL 2012 Mains के लिए। तो आज मैं उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे एक वीडियो बनाया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आने वाले दिनों में हम उस सीरीज में क्या-क्या करने वाले हैं, कैसे-कैसे करने वाले हैं और किन-किन के लिए ये कोर्स है और कौन सी बुक्स आपको उस कोर्स के साथ रखनी है ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, स्पेशली मैथ्स के लिए। तो पहले तो उन सभी के लिए जो जिन्होंने कमेंट किया था, thank you so much, आप लोगों का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। आप लोगों ने ग्रुप में भी कुछ सजेशन दिए थे, बहुत लोगों ने पर्सनल सजेशन दिया, मैंने उन सब पे काम किया है और आप लोगों के लिए मैं एक ऐसा कोर्स प्रोवाइड कर रहा हूं जिसमें सीजीएल मेंस में जितने भी क्वेश्चंस अब तक आए हुए हैं, मैंने हर एक चैप्टर वाइज उसको अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया चैप्टर वाइज और उसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड किया है। और यकीन मानिए बेहतरीन तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से होगा। ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन ट्रिक से ही बन रहे हैं, कंसेप्ट्स भी होंगे, ट्रिक्स भी होंगे, सब कुछ होगा, बहुत ही प्यारा होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, बहुत लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात कर रहे थे कि किनको तैयारी करना चाहिए और किन के लिए ये कोर्स है। तो अगर देखो एक्सपेक्टेड कट ऑफ के लिए मैंने ऑलरेडी मेंस का वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको बता दिया था कि अप्रॉक्स 120 के आसपास रहेगा जो कट ऑफ है, मतलब 120 से बहुत ज्यादा ऊपर भी नहीं जाएगा, अगर जाएगा भी तो 2-4 नंबर और नीचे जा सकता है। तो आप मान के चलो कि मैक्स टू मैक्स जो कट ऑफ जाएगा ना वो 125, 123 इतना ही जाएगा। 120 के अप्रॉक्स मानो, प्लस माइनस 5 और 10 आप कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपके इतने हैं तो आपको तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए। अब फिर है ये कोर्स किसके लिए है, तो क्या ये उन्हीं के लिए है जो मेंस की तैयारी कर रहे हैं? तो बिल्कुल नहीं। देखो मेरा मेन पर्पस जरूर मेंस के बच्चों के लिए है, क्यों? क्योंकि उनका एग्जाम है आने वाले दिनों में। बट अगर आपने मैथ्स कहीं से भी पढ़ रखी है, एक बार अगर आपने सिलेबस कर रखा है या कुछ चैप्टर्स आपने पढ़ रखे हैं, तो ये आपके लिए है। एक बार क्यों पढ़ा होना जरूरी है? Because कि इसमें ना मैंने बेसिक्स नहीं करवाए हैं। इसमें मैं जैसे चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो उनकी जो बेसिक चीजें हैं वो मैंने नहीं बताया है। वो जब मैं मार्च अप्रैल से बैच स्टार्ट करूंगा उसमें सब कुछ प्रोवाइड करूंगा, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इसमें आप कह सकते हो कि सीधा मेंस के क्वेश्चंस उठाए हैं तो थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल दिख सकता है आपको, बट ऐसा है नहीं, क्योंकि एसएससी सीजीएल मेंस के क्वेश्चंस बहुत ईजी आते हैं तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सबसे पहले अगर आप तैयारी कर रहे हो मैथ्स के लिए, अगर आपने सिलेबस कर रखा है तो ये बैच आपके लिए है और सीख कर ही जाओगे। आने वाले दिनों में सीएचएसएल के भी एग्जाम्स होने वाले हैं, उसमें भी आपको बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। इसके बाद हम बात करते हैं टाइमिंग्स की। तो इस बैच की क्या टाइमिंग है? रोज रात को आपको 9 बजे मिलेगा। हर एक वीडियो रोज पर डे प्रीमियर होगा, मंडे टू सैटरडे। ध्यान रखना, वीक में 6 दिन आपको वीडियो मिलेगा। सेवन डे, जो सेवंथ डे होगा संडे, वो रेस्ट डे है। आइदर आप रेस्ट करना, वैसे मत करना, अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हो तो कम करो, महीने में 1 या 2 दिन ही किया करो।
अगर वीक में बाकी छह दिन अच्छे से पढ़ते हो तो कर सकते हो एक दिन रेस्ट। तो मंडे टू सैटरडे, अगर आपका बाई चांस कोई क्लास छूट जाता है तो उसके लिए आपके पास संडे है। तो ये बेसिकली टाइमिंग है आप लोगों के लिए मंडे टू सैटरडे। ड्यूरेशन के बारे में बात करें तो 40 से 45 वीडियो है। आप मैक्सिमम मान के चलो कि 45 डेज, अगले 45 दिन में आपका पूरा अर्थमेटिक एडवांस जो नए टॉपिक्स ऐड हुए हैं सब खत्म होने वाला है। तो नेक्स्ट 45 डेज, 45 वर्किंग डेज की बात कर रहा हूं मैं, संडे को एक्सक्लूड कर देना उसमें। तो मोटा मोटी आप अगले 50 दिन में आपका कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा, कहीं से कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये आपके लिए सफिशिएंट है। क्लास शेड्यूल आपको बता चुका हूं मैं, 9 बजे की टाइमिंग है मंडे टू सैटरडे और 45 डेज का सेशन होगा टोटल। फिर कैसे करवाया जाएगा, बहुत लोग कह रहे थे कि पहले एडवांस करवाओ, बहुत कह रहे हैं कि पहले अर्थमेटिक करवाओ, लेकिन जो तरीका है हम उसी से करेंगे। देखो पहले हम अर्थमेटिक करेंगे। देखो क्यों, क्योंकि मैं नया टीचर हूं आप लोगों के लिए। आप लोग आप लोगों को मेरी लैंग्वेज कितना ग्रैब करने में कितना टाइम लगता है, दो से तीन दिन लग जाएगा। तो दो तीन दिन अपने आप को टाइम देना, दो से तीन दिन मेरी वीडियोस देखना और उसके बाद आप डिसाइड करना कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं। हो सकता है कि पहले क्वेश्चन से समझ में आने लग जाए, लेकिन कई बार टीचर और स्टूडेंट के अंदर ना वाइब मिलना भी जरूरी है, तभी वो पढ़ पाएगा, तभी आपको समझ में आ पाएगा, तभी आप समझ पाओगे कि मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो क्या है। देखो मार्केट में बहुत टीचर्स है, बहुत टीचर है, बहुत, कोई टीचर खराब नहीं है, कोई टीचर खराब नहीं है, क्योंकि आप देखोगे कि उनके बच्चे सिलेक्शन ले रहे हैं। तो ये डिपेंड करता है कि बच्चों के ऊपर कि वो किस तरीके से अपने वाइब को मैच करता है टीचर के साथ। तो दो तीन दिन अपने आप को देना। तो हम पहले अर्थमेटिक करेंगे, पहले अर्थमेटिक, फिर जो नए टॉपिक्स ऐड हुए हैं जैसे statistics, probability, permutation and combination, ये जो तीन टॉपिक ऐड हुए हैं हम ये करेंगे। इसके अलावा अर्थमेटिक प्रोग्रेशंस भी बहुत लोग कह रहे थे वो, और उसके बाद फिर हम एडवांस स्टार्ट करेंगे। एडवांस में देख लेंगे पहले ज्योमेट्री करना है या अलजेब्रा करना है, आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन आपका तरीका मेनली यही होगा कि पहले हम अर्थमेटिक करने वाले हैं, then जो न्यू टॉपिक्स ऐड हुए हैं वो करेंगे और फिर हम एडवांस करेंगे। देखो पचास दिन की बात है, सब कुछ खत्म हो जाएगा, कोई ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा एक डाउट ग्रुप है, डाउट ग्रुप बेसिकली टेलीग्राम पे बनाया गया है, आप उसे ज्वाइन कर लेना। नीचे में डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक से आप ज्वाइन कर लेना और आपके पास जो भी क्वेश्चन होता है ना उसे आप उसमें पूछ लेना। कोशिश करना कि इररिलेवेंट क्वेश्चन ना पूछो, मतलब कमेंट में भी ना फालतू के क्वेश्चंस नहीं पूछने हैं। अगर आपको कुछ भी जेन्युइन सा लगता है आप पूछो, मैं जवाब दूंगा। लेकिन एक ही चीज को बार बार पूछना, अगर एक बच्चे ने, आप मेरी अगर रेगुलर वीडियोस देख रहे हो तो हर एक चीज का जवाब मैं हर एक वीडियो में देता जा रहा हूं। अगर कुछ छूटता जा रहा है तो कमेंट से मैं उसके लिए एक अलग से एक वीडियो बना रहा हूं। तो फालतू के क्वेश्चंस नहीं पूछना, एक दूसरे से लड़ाइयां नहीं करनी है, ठीक है।
बिल्कुल भी नहीं लड़ना। अभी थोड़े दिन पहले मैं देख रहा था कि दो बच्चे लड़ गए थे कमेंट में, वो भी नहीं होना चाहिए, मुझे आपको ब्लॉक करना पड़ेगा। काम की चीजें, सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना। कल की जो वीडियो मिलेगी पंद्रह तारीख को, उसमें हो सकता है पहले पांच पांच एक मिनट बातचीत है, आपको बताया गया है कोर्स के बारे में, लेकिन उसके बाद जो हम चैप्टर्स करेंगे सीधा हम क्वेश्चंस करेंगे। मैं बहुत ज्यादा बातचीत नहीं करूंगा, सीधा हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। रिकॉर्डेड वीडियो है और आपके पास टाइम कम है, तो टाइम खराब मत करना, बिल्कुल भी टाइम खराब मत करना। इसके अलावा कि बुक्स कौन सी रेफर करनी है आपको, तो अगर आपके पास ऑलरेडी बुक्स अवेलेबल है कोई पुरानी तो वो काफी है, और अगर नहीं है तो किरण पब्लिकेशन की ले लेना, चैप्टर वाइज ले सकते हो, लेकिन चैप्टर वाइज पूरा नहीं करना, ध्यान रखना पूरा नहीं करना है, पूरा नहीं कर पाओगे तो आपको क्या करना है, जितने टाइप दे रखे हैं हर टाइप से पहले पंद्रह पंद्रह बीस बीस क्वेश्चंस कर लेना, वो सफिशिएंट होगा। किसी भी केस में ध्यान रखना कि किसी भी चैप्टर में ना सौ से ज्यादा क्वेश्चंस नहीं जाना चाहिए अर्थमेटिक में, और एडवांस के मैक्सिमम क्वेश्चन खुद से डेढ़ सौ करो, इससे ज्यादा मत करना वरना आप मैथ्स में रह जाओगे। सौ क्वेश्चन बहुत है, चालीस मैं करवा रहा हूं और साठ सत्तर आप कर लेना, वो आपके लिए सफिशिएंट है। अगर आप ये कोर्स को ब्लाइंडली फॉलो करते हो, अच्छे से फॉलो करते हो, तो व्हाट आई कैन गारंटी कि आपके ना अस्सी नंबर, अस्सी नंबर नब्बे में से कहीं नहीं जा रहे। जिस दिन भी आपका मेंस होगा और उसके बाद आपका आंसर की रिलीज होगा, ऐसे ही एक वीडियो और बनाऊंगा मैं, और मैं बताऊंगा कि कौन-कौन सा क्वेश्चन किस वीडियो में मैंने प्रोवाइड किया था। यू कैन ट्रस्ट मी, मैंने चार बार निकाला है ये एग्जाम। एसएससी CGL मेंस मैंने चार बार दिया और चारों बार मैंने फोड़ा है। ये नहीं कि सिर्फ मार्क्स लाए हैं और कट ऑफ क्लियर किया है, चारों में मेरे काफी अच्छे नंबर्स थे। इसके अलावा मैंने बहुत सारे बैंक्स के एग्जाम्स निकाल रखे हैं, बहुत सारे एग्जाम्स निकाले हुए हैं, तो मुझे पता है कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो you should have some trust on me, और जो जो मैं कह रहा हूँ उसको फॉलो करते रहो। मैथ्स की गारंटी मेरी है। बहुत लोग कह रहे थे कि इंग्लिश भी करवाओ, जीके भी करवाओ, तो देखो भैया ये मेरा नहीं है। इंग्लिश और जीके या फिर रीजनिंग फिलहाल मैं नहीं करवा सकता, क्योंकि ना मेरे पास इतने रिसोर्सेस है कि मैं टीचर रख सकूं, और मेरी खुद की नॉलेज इतनी है नहीं इन टॉपिक्स में कि मैं आपको सिखा सकूं। हाँ, मैं बता सकता हूं कैसे कैसे करना है जो जो मैंने किया था, लेकिन कोई टॉपिक सिखा नहीं सकता। मैं ये बता सकता हूं कि नाउन इंपॉर्टेंट है, प्रोनाउन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसके ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, बट उसको कैसे करना है मैं आपको बुक रिकमेंड कर सकता हूं, लेकिन सिखा नहीं सकता हूं, क्योंकि वो सब्जेक्ट मेरा नहीं है। मेरा सब्जेक्ट मैथ्स है और सिर्फ मैथ्स है। आप ये समझ के चलो कि मैथ्स से कोई दिक्कत है आप मेरे पास आओ, बाकी के लिए मैं सॉरी बोल रहा हूँ फिलहाल के लिए। आने वाले दिनों में देखेंगे अगर रिसोर्सेस हैं तो आई प्रॉमिस मैं आप लोगों को कंप्लीट सिलेबस यूट्यूब पे ही प्रोवाइड करवाऊंगा, यूट्यूब पे ही फ्री ऑफ कॉस्ट, चाहे प्री हो या मेंस हो। मैं ऑलरेडी जॉब में हूं तो मैं पेड कोर्स नहीं ला सकता, मैं कहीं पे ऑनलाइन या ऑफलाइन नहीं पढ़ा सकता पेड में, तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ मिल रहा है। और बेवजह अगर पैसा है आपके पास तो आप जा सकते हो, अदरवाइज अगर पैसे बचाना है तो यहीं पढ़ो। और यहाँ लिमिटेड दिनों में ना आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। ये जरूरी नहीं है कि मैथ्स के लिए हम ढाई ढाई सौ तीन तीन सौ घंटे की वीडियोस देखें। पचास दिन पचास घंटे की वीडियोस होंगी मैक्सिमम, पैंतालीस से पचास घंटे, उसमें देखना पूरा मैथ्स आपका कवर हो जाएगा। आई होप मैंने सारे क्वेश्चंस आपका, जितने भी क्वेश्चंस थे उनका आंसर दे दिया है और पूरा कोर्स के बारे में बता दिया। फिर भी अगर कुछ छूट रहा है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लेना, मैं कोशिश करूंगा आपको बता दूं। मिलते हैं कल से नौ से दस। अपने आप को बिल्कुल नौ से दस फ्री कर लो मैराथन के लिए। अगले पैंतालीस दिन पचास दिन आपको मैराथन में लगना है और फिर देखना आपकी मैथ्स की ऊंचाई कहां से कहां चली जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल, तब तक के लिए कीप स्टडी।